गुड मॉर्निंग दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ मतब खेत मिलेके चलने वाला हूँ और आपको दिखाने वाला हूँ बाजरा की खेती कि बाजरा की खेती कैसी होती है और कितना बड़ा उसका फेड होता है जो है और कितने लोग जो है चारा में कैसे यूज करते हैं और कैसे जब वह पक जाता है तो उसको टा जाता है एख niałem से बाजरा निकलता है वो सारी चीजे इस वीडियो में आज मैं cover करने वाला हूँ तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ बाजरा बाजरे के खेत है अब इसमें चलेंगे और आपको दिखाएंगे की कैसे कैसे बाज़रा कि बढद रहा है कौन्स अभी कच्छा है कौनस अभी कच्छा वाइस तो चली के का इसके अंदर चलते हैं व्याल को दिखाएंगे हमfound idea भी बाजरा के ख्तेज़ा और घर पे जाने के बाद इसका भैस हो इसका चारा बनेगा और प्लस जो पग गए हैं बाजरे उसको जो है की टूटके घर के में रख लिया जाएगा खाने पीने के लिए और बाजरे की रोटी बनती है और उसको भून के दाना होना में भी यूज करते हैं तो नजदी का यह मैं आपको दिख का दे रहा हूं कि यह बाजरे का जो है पेड है और कितना बड़ा पेड होता है यह आप देख सकते हैं कि यह जो है दखिए इस तरीके से फल लिया हुआ है और इसमें यह सारे इसके फूल है अगर गिराएंगे तो फूल गिर जाएंगे और यह बाजरा है आप देख सकते ह कि इसकी खेती कितनी बड़ी होती है और बाजरा जो है कि आप दिरे-दिरे फकने पर आ गया है कुछ बाजरे पाग भी गए है और कुछ जल्ए नहीं पके अब यह कट के जाने रगा है तो बाजरा दिखाना था इसका अग्ला प्रोसेस में आपको अब चारा के लिए अभी आपको दिखा दे रहे हैं ये देखिए ये काटा कल है और इस तरीके से काटा मारा जाएगा इस तरीके से इस तरीके से यह देखिए काटा मारा जा रहा है और इसके जो चारे हैं वो चारा देखिए इस तरीके से कटके नूचिया जा रहे हैं और इसी चारे को उठा के फिर भैस को खिला जाएगा और इधर दूब वाला भी है दूब वाला चारा रखा गया है और यह बाजरया है और कुछ बाजरा जो है उधर कटके रखा भी गया है वह आपको दिखा दे रहा हूं कि जो इसमें से मतलब पक गए हैं बाजरे वो इधर है अब इसको पीट के यहां से इसमें से बाजरा निकाल लिया जाएगा तो यह बाजरा हो गया इसको ऐसे वैसे करते हैं फिर दे दे निकलना चालू हो जाएगा और कुछ लोग पीट देते हैं और जब यह इस तरीके से हो जाएगा जाएगा आएगा क्या आएगव यह दाने इस तरीके से हो अब आएगा आएगा